नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Decram पे। अब World History सीरीज के घटनाक्रम को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं और यहाँ जानने की कोशिश करेंगे Unification of Germany का प्रोसेस कैसे चलता है। तो देखो, पिछले लेक्चर में हमने यूनिफिकेशन ऑफ इटली के बारे में सीखा था और ये यूनिफिकेशन ऑफ इटली और Unification of Germany ये दोनों प्रोसेस लगभग साइड बाय साइड चलते रहते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि 1850 से लेकर 1914 तक, यानी कि प्रथम विश्व युद्ध के शुरुआत तक, Unification of Germany इस पीरियड का द मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट रहा है। इसका ज्ञान होना आपको बहुत जरूरी है क्योंकि इसके बारे में अगर आपको जानकारी नहीं रहेगी तो आगे के चैप्टर्स के बैकग्राउंड में हम जाएंगे, जैसे कि वर्ल्ड वॉर वन के बैकग्राउंड में, तो वहाँ पे आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है। इसलिए इस चैप्टर को थोड़ा ध्यान से सीखिए। तो आइए शुरू करते हैं बिना समय गवाए हुए। देखो, जैसा कि हमारा ट्रेडिशन रहा है, कोई सा भी चैप्टर शुरू करने से पहले थोड़ा बहुत उसके बैकग्राउंड में जाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले चलते हैं नेपोलियन के कॉन्क्वेस्ट से पहले का यूरोप। उस समय देखते हैं कि क्या जर्मनी था। तो ये ठीक यही एग्जैक्टली यही स्लाइड आपने, जब मैं आपको नेपोलियन एक एरा पढ़ा रहा था उस समय आपने देखा होगा, अगर आपने ध्यान से वो लेक्चर देखा है तो। तो ये स्लाइड दिखा के आपको मैंने ये बताया था कि नेपोलियन के कॉन्क्वे-, यूरोपियन कॉन्क्वेस्ट से पहले यूरोप में जर्मनी नाम की कोई जगह नहीं हुआ करती थी। वहां पे अगर आप मॉडर्न डे जर्मनी को मैप पे प्लॉट करने की कोशिश करेंगे तो कहीं ना कहीं ये जो रेड मार्कर मैं दिखा रहा हूं आपको मैप पर, इस तरह की एक टेरिटरी थी, ये थी होली रोमन एम्पायर, ये थी होली रोमन एम्पायर। और वोल्टायर ने इसके बारे में फेमसली कहा था कि it was neither holy nor Roman nor it was an empire. और ये होली रोमन एम्पायर मिल के बना था 300 से भी ज़्यादा, 300 से भी ज़्यादा प्रिंसिपैलिटीज, किंगडम, डचीज, छोटे-छोटे राज्यों से मिलकर बना था। और फिर नेपोलियन का जब यूरोप पर कब्जा हुआ तो नेपोलियन ने क्या किया कि इस होली रोमन एम्पायर का नाम बदला, कॉन्फेडरेशन ऑफ राइन बना दिया। ये रहा आपका कॉन्फेडरेशन ऑफ राइन। और जो 300 से भी ज़्यादा राज्य हुआ करते थे उसे कंसोलिडेट करके नेपोलियन ने कर दिया था 39। इन सब के बारे में हमने डिटेल में नेपोलियनिक एरा में चर्चा कर ली है, तो अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो पहले आप वो लेक्चर देख सकते हैं। अब नेपोलियन की अल्टीमेटली बैटल ऑफ वाटरलू में हार होती है और उस समय कांग्रेस ऑफ वियना जो मिल रही होती है वियना में, कंसर्ट ऑफ यूरोप के तहत कांग्रेस ऑफ वियना जो मीटिंग करती है तो उनका एजेंडा रहता है, काफ़ी सारे एजेंडा थे उनके, लेकिन उस एजेंडा में एक पॉइंट ये भी था कि ओल्ड ऑर्डर रिस्टोर किस तरह करना है। अब देखो, पहले हुआ करता था होली रोमन एम्पायर, नेपोलियन के कॉन्क्वेस्ट से पहले होली रोमन एम्पायर हुआ करता था और जिसमें हुआ करते थे 300 से भी ज़्यादा छोटे-छोटे राज्य। इसे बदलकर नेपोलियन ने क्या कर दिया, Confederation of Rhine, Confederation of Rhine, और इसमें बना दिए इसने 39 स्टेट्स। तो आइडियली जब ओल्ड ऑर्डर रिस्टोर करना है तो इस 39 को, इस 39 को वापस से 300 स्टेट्स में तोड़ना होगा, लेकिन ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था, ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था। इसलिए कांग्रेस ऑफ वियना ने क्या किया कि 39 को तो 39 ही छोड़ दिया, पर इस कॉन्फेडरेशन ऑफ राइन का नाम बदल के इन्होंने जर्मन कॉन्फेडरेशन कर दिया और ये बाउंड्री इसकी लगभग जो नेपोलियन के कॉन्क्वेस्ट से पहले है वैसे ही छोड़ दी थी। पर इस जर्मन कॉन्फेडरेशन में ऑस्ट्रिया का बहुत बड़ा ही इन्फ्लुएंस हुआ करता था उस समय, ऑस्ट्रिया का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस हुआ करता था। और ये 39 के 39 ये सारे स्टेट्स, जितने भी 39 स्टेट है, सभी एक इंडिविजुअल सोवरन माने गए थे। अब इनकी एक फेडरल असेंबली हुआ करती थी। अब ये फेडरल असेंबली क्या थी कि 39 स्टेट्स के सभी स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव रहेंगे, पर इनका कोई हेड नहीं रहेगा। तो ये हुई हमारी थोड़ी बैकग्राउंड की बात। अब इन बैकग्राउंड्स के साथ आगे सीखने की कोशिश करते हैं कि जर्मनी के Unification का प्रोसेस कब चालू होता है और कैसे चालू होता है और किस तरह जर्मनी अल्टीमेटली यूनिफाई होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं 1848 के रिवॉल्यूशन की। देखो, फिर मैं अपने पिछले लेक्चर को रेफर करूंगा, lecture on revolutions of 1830 and 1848। जब 1848 के रिवॉल्यूशन को हम देख रहे थे तो उस समय हमने देखा था कि जर्मनी में भी 1848 में रिवॉल्यूशन हुआ था और मैंने आपको कहा था कि इसे कुचल दिया गया था, इसे रूथलेसली एक वायलेंट रिवॉल्यूशन हुआ था, इसे कुचल दिया गया था और इसका कोई फेवरेबल रिजल्ट उस समय नहीं आया था। लेकिन फिर भी जो डेवलपमेंट हुई थी मैंने आपको बताया था कि इसके बारे में हम आगे German Unification के टॉपिक में बात करेंगे। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं कि एक्चुअली में क्या हुआ था। देखो, रिवॉल्यूशन तो बहुत ही वायलेंट था और बहुत ही हिंसा हुई थी, लोगों ने एक दूसरे को गोलियां मारी, चाकू छुरे तलवार का इस्तेमाल करके काफी काटम काट मचाया और खून बहाया। लेकिन इन सब पागलपन के बीच जब ये हिंसा शांत होती है तो उसके बाद जब लोगों को होश आया तो एक फ्रैंकफर्ट असेंबली बुलाई जाती है 1848 में। और ये फ्रैंकफर्ट असेंबली को कहते हैं कि it was the first attempt at German unification. Frankfurt Assembly was the first attempt at German unification. और इनका एम था कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनाई जाए, एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनाई जाए सारे 39 स्टेट्स को कंसोलिडेट करके, यूनिफाई करके। देखो, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनाने के लिए इन्हें दो चीजें चाहिए थी, एक जॉइंट कॉन्स्टिट्यूशन और एक मोनार्क। क्यों आप कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की अगर बना रहे हैं तो आपको मोनार्क तो चाहिए ही और कॉन्स्टिट्यूशन भी चाहिए। तो कॉन्स्टिट्यूशन अल्टीमेटली इनका 1849 मार्च में बनकर तैयार होता है, जहां पे एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की बात की जाती है, इलेक्टेड पार्लियामेंट की बात की जाती है और जो गवर्नमेंट होगी it will represent the population of all states, all 39 states. The new German empire would replace the existing German Confederation. तो पहले जो जर्मन कॉन्फेडरेशन था, जो कांग्रेस ऑफ वियना द्वारा बनाया गया था, उसे रिप्लेस करके जर्मन एम्पायर आ जाएगा।
तो कॉन्स्टिट्यूशन तो इन्होंने ले लिया। अब कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनाने का जो इसका सपना था उसमें कॉन्स्टिट्यूशन तो तैयार था। अब बात आती है मोनार्क ढूँढने की। अब मोनार्क कौन होगा, who will be the emperor of German empire. तो यहाँ पे फ्रेडरिक विलियम द फोर्थ जो प्रसिया के हैं, इन्हें ये क्राउन दिया जाता है फ्रैंकफर्ट असेंबली द्वारा। और ये फ्रेडरिक विलियम फोर्थ जो है ये बहुत ज़्यादा ऑफेंड हो जाते हैं इस बात को लेके। पिछले लेक्चर्स में भी मैंने आपसे कई बार डिस्कशन किया है कि जो किंग का एक डिवाइन राइट हुआ करता था, एक पैराडाइम शिफ्ट आया था कांग्रेस ऑफ वियना के बाद, उसमें इसके बारे में डिटेल डिस्कशन हमने पिछले लेक्चर में किया है, तो आप वो लेक्चर देख सकते हो। लेकिन फिर भी मैं आपको एक ब्रीफ में बताता हूँ कि कांग्रेस ऑफ वियना से पहले किंग खुद को representative of God, shadow of God on earth मानते थे, खुद को समझते थे जिले इलाही कि मुझे सिर्फ भगवान ने ही सीधे उतारा है जमीन पर रूल करने के लिए और किसी को मैं आंसरेबल नहीं हूँ। लेकिन 1815 में जब क्वाड्रपल अलायंस ने किंग बनाना शुरू किया, यानी कि एक मैन मेड ऑर्गेनाइजेशन ने किंग बनाया, तो वहां पे ये मिथ ब्रेक होता है कहीं ना कहीं कि किंग जो है वो डिवाइन राइट्स हैं। पर फिर भी इस माहौल में भी ये प्रशिया के जो फ्रेडरिक विलियम है, इन्हें अपने डिवाइन राइट्स के बारे में याद आ जाता है और ये बोलते हैं कि तुम्हारे ऐसे चिंदी चोरी करने वाले लोग मुझे क्या राजा बनाएंगे, मैं ऐसे क्राउन को ठुकराता हूँ, इसे लात मारता हूँ। तो अल्टीमेटली जब फ्रेडरिक विलियम द फोर्थ ने क्राउन ठुकरा दिया था, तो ये फ्रैंकफर्ट असेंबली का जो फर्स्ट अटेम्प्ट था German Unification का, वो अटेम्प्ट यहाँ पे खत्म हो जाता है और जर्मनी इस अटेम्प्ट के तहत यूनिफाई नहीं होता। अब German Unification के फैक्टर्स जानेंगे कि क्या-क्या रिस्पॉन्सिबल थे German Unification के लिए, लेकिन उससे पहले एक छोटा कंसेप्ट समझ लें, और ये कंसेप्ट जरूरी है समझना क्योंकि आगे मैं ये दोनों वर्ड्स रेफर करूंगा। देखो, ये ग्रॉस ड्यूशलैंड और क्लाइन ड्यूशलैंड, ये दो कंसेप्ट हैं, इन्हें समझना होगा। ये समझने के बाद ही आगे जब मैं इसे यूज करूंगा तो आपको चीजें समझ में आएंगी। कांग्रेस ऑफ वियना में भी मैंने आपको बताया था कि जब जर्मन कॉन्फेडरेशन बनाया गया था कांग्रेस ऑफ वियना के द्वारा, तो उस पर ऑस्ट्रिया का बहुत ज्यादा दबदबा था। जिसने भी German Unification में भूमिका अदा की, जो कि Bismarck थे, ऑटो वॉन Bismarck, और उनके बारे में आगे बात करेंगे, बट आप ये सोचो कि जिसने भी भूमिका अदा की German Unification में, उसके सामने एक सवाल खड़ा हो गया कि क्या जर्म यूनिफाइड जर्मनी में ऑस्ट्रिया का क्या रोल रहेगा, क्या यूनिफाइड जर्मनी में ऑस्ट्रिया रहेगा या यूनिफाइड जर्मनी में ऑस्ट्रिया नहीं रहेगा। तो एक ऐसी यूनिफाइड जर्मनी जिसमें ऑस्ट्रिया हो, उसे कहा गया ग्रॉस ड्यूशलैंड, और एक ऐसी यूनिफाइड जर्मनी जो ऑस्ट्रिया के बिना हो, यानी कि जिसमें ऑस्ट्रिया ना हो, उसे कहा गया क्लाइन ड्यूशलैंड। और अल्टीमेटली आप देखेंगे कि आगे चल के Bismarck, जिनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है German Unification में, वो क्लाइन ड्यूशलैंड की पॉलिसी को फॉलो करते हैं। तो ये दोनों कंसेप्ट आप याद रखो, आगे जब भी मैं ग्लेन सॉरी ग्रोस ड्यूशलैंड और क्लाइन ड्यूशलैंड बोलूंगा तो आपको दिमाग में क्लिक कर जाना चाहिए कि बात क्या हो रही है। ग्रॉस ड्यूशलैंड मतलब unified Germany with Austria and Klein Deutschland मतलब यूनिफाइड जर्मनी विदाउट ऑस्ट्रिया। अब आ जाते हैं फैक्टर्स बिहाइंड जर्मन रिवॉल्यूशन पे, सॉरी German Unification पे।
तो देखो यहाँ पे रोल ऑफ Bismarck और रोल ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी और इसे ज़ॉलवरीन कहा गया था। ये ज़ॉलवरीन क्या है इसके बारे में अभी जानकारी लेने की कोशिश करेंगे ले, करेंगे लेकिन ये दोनों जो फैक्टर्स हैं ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर्स रहे हैं German Unification के प्रोसेस में। अब एक फैक्टर था role of French Revolution, Napoleon and revolutions of 1830 and 1848। इन सब के बारे में हम पिछले चार पांच लेक्चर में धीरे धीरे सभी के बारे में डिटेल में चर्चा कर चुके हैं, तो इस लेक्चर में इसके बारे में मैं कोई भी बात नहीं करूंगा। उसके बाद है role of organisations and role of philosophers. तो इन दो इन चार फैक्टर्स पे मैं बात करूंगा, role of Bismarck, role of economic policy, role of organisations and role of philosophers. देखो आप वर्ल्ड में कोई सा भी रिवॉल्यूशन पढ़ लो, उस रिवॉल्यूशन में कुछ ना कुछ ऑर्गेनाइजेशंस का रोल, कुछ ना कुछ पॉलिटिकल थिंकर्स का रोल रहेगा ही, बिना इसके कोई सा भी रिवॉल्यूशन सक्सेसफुल नहीं हो पाता। तो ठीक उसी तरह German Unification के प्रोसेस में भी एक ऑर्गेनाइजेशन हुआ करता था बोर्शनशाफ्ट, एक ऑर्गेनाइजेशन हुआ करता था बोर्शनशाफ्ट, और ये एक स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन था। ये एक स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन था जो जर्मनी के यूनिवर्सिटीज में था। अब यूनिवर्सिटीज लेवल पे ही स्टूडेंट्स के थ्रू ही काम हो रहा था नेशनलिज्म की फीलिंग लोगों तक पहुंचाने का, किस तरह सारे जर्मन लोगों को एक हो जाना चाहिए, और इस फीलिंग को हवा दे रहे थे वहां के फिलोसफर्स। और फिलोसफर्स में इंपॉर्टेंट थे कांट, इमैनुअल कांट, फिश्टे और हेगल जैसे फिलोसफर्स। इमैनुअल कैंट, फिश्टे और हेगल जैसे फिलोसफर्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। अब कैंट कहते हैं, इमैनुअल कैंट कहते हैं जर्मनी को फॉरेन पावर से मुक्ति चाहिए। अब यहाँ फॉरेन पावर कहने, फॉरेन पावर का क्या मतलब है? Kant's contribution was to define a way for Germans, define a way for Germans to have an identity independent of foreigners. अब ये फॉरेनर्स से इनका मतलब था ऑस्ट्रिया से। क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रिया का काफी ज्यादा दबदबा था जर्मन कॉन्फेडरेशन पे, तो इस दबदबे से ये चाहते थे कि हमें मुक्ति मिले। अब एक फिलोसफर हुआ करते थे फिश्टे। अब ये फिश्टे साहब ये कहते हैं कि अगर आपने 39 कंट्रीज को इंटरनेशनल बाउंड्रीज के थ्रू डिवाइड कर दिया है तो क्या वो डिवाइडेड रहेंगे? फिश्टे साहब से अगर ये सवाल पूछा जाता तो वो कहते नहीं। नहीं क्यों? क्योंकि वो 39 कंट्रीज इन बाउंड्रीज तो मैन मेड है, लेकिन वो यूनाइटेड किससे हैं? एक कॉमन जर्मन लैंग्वेज, एक कॉमन जर्मन कल्चर से यूनाइटेड है। तो इनका कहना था कि बाउंड्रीज आप चाहे जितने बना लो, लेकिन अगर वो सब यूनाइटेड हैं through a common culture, through a common language, तो उनका एक होना एक ना एक दिन तय है। इसलिए इसके माध्यम से ये कहना चाहते थे कि 39 से 1 की जर्नी तय है और ये अल्टीमेटली हमें करनी ही होगी और हम करके रहेंगे। और इसी तरह एक फिलोसफर हुआ करते थे हेगल। अब ये जर्मन लोगों के रेशियल सुप्रीमेसी की बात करते हैं, ये बात करते हैं रेशियल सुप्रीमेसी की। इनका कहना है कि अर्थ पे जितने भी रेसेज हैं सभी धीरे धीरे सेल्फ कॉन्शियसनेस को इन्हांस करने की तरफ बढ़ते रहते हैं, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल रहा है अभी जर्मन रेस, और वो जर्मन रेस 39 स्टेट्स में कंसंट्रेटेड है। और समय आ गया है कि कॉन्शियसनेस लेवल पे सबसे हाईएस्ट लेवल पर पहुंचने वाले ये जर्मन रेस के सारे लोग 39 से एक हो जाएं।
तो धीरे धीरे ये यूनिवर्सिटीज़ और ऑर्गेनाइजेशंस और फिलोसफर्स ने मिलकर 39 टू 1 की जर्नी को प्राप्त करने के लिए जर्मन लोगों के मन में एक आग जलाई और उसे हवा देने का काम करता। अब आ जाते हैं इंपॉर्टेंट मुद्दे पर, यानी कि रोल ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी। देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उस समय वहां पे आप समझने की कोशिश करो तो 39 स्टेट्स हुआ करते थे। मान लो कि ये तीन स्टेट्स हैं, ऐसा मान लिया। अब यहाँ से एक बना हुआ गुड कंट्री वन, टू और थ्री, कंट्री वन का गुड जाना है कंट्री थ्री में, तो वन से वो गुड चला, टू से पास हुआ तो यहाँ पे एक ड्यूटी लगी, फिर टू से थ्री की ओर गया तो यहाँ पे एक ड्यूटी लगी। तो ऑलरेडी जो सामान यहाँ दस रुपए का है वो यहाँ पहुँचते पहुँचते कुछ बारह तेरह रुपए का हो चुका रहा होगा। तो इस तरह से क्या होता था कि ट्रेड थोड़ा सा फायदेमंद नहीं बचा था। क्यों? क्योंकि एक सामान जब दूसरे देश पहुंचता था तो इतनी बार उस पर ड्यूटी लग गई होती थी कि वो फायदेमंद नहीं हो पाता था। और ख़ास करके अगर आप दुनिया के दूसरे देशों से कम्पीट करने की कोशिश कर रहे हैं तो ये तो बिल्कुल भी यहाँ पे पॉसिबल नहीं था। तो इससे निजात पाने के लिए 1818 में प्रसिया एक पास करता है टैरिफ रिमूवल एक्ट। और टैरिफ रिमूवल एक्ट में उसने कहा कि हम इंटरनल टैरिफ तो सारे अबॉलिश करते हैं और बाहर के कंट्री से जो भी आ रहा है माल उस पर एक यूनिफॉर्म टैरिफ लगाएंगे। और धीरे धीरे अल्टीमेटली चलते हुए 1834 में 19 जर्मन कॉन्फेडरेशन के स्टेट्स मिल जाते हैं और इसी टैरिफ रिमूवल एक्ट को अडॉप्ट कर लेते हैं और इससे नाम दिया जाता है ज़ॉलवरीन का। एक कस्टम्स यूनियन बनाया जाता है ज़ॉलवरीन। अब कस्टम्स यूनियन क्या है कि ये जो 19 जर्मन स्टेट्स हैं ये सारे स्टेट्स मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, एक कस्टम्स यूनियन बनाते हैं ज़ॉलवरीन। और इनका कहना था कि जब भी हम ट्रेड करेंगे बाहर के कंट्री से, यानी कि इन 19 कंट्रीज के अलावा किसी और कंट्री से ट्रेड करेंगे, उनका माल मान लो हमारे इन 19 में से किसी भी कंट्री में आ रहा है तो एक यूनिफॉर्म टैरिफ अप्लाई होगा, एक यूनिफॉर्म टैरिफ अप्लाई होगा। ऐसा नहीं कि एक कंट्री पाँच परसेंट लगा रहा है टैरिफ, दूसरा कंट्री आठ परसेंट लगा रहा है, तीसरा बोलेगा मैं टैरिफ ही नहीं लगाऊंगा, चौथा बोलेगा मैं दो परसेंट लगाऊंगा, तो ये सब नहीं चलने वाला था। अब ज़ॉलवरीन के तहत क्या था कि बाहर की कंट्री से एक यूनिफॉर्म टैरिफ सपोज पाँच परसेंट या सपोज छः परसेंट जो भी लगेगा वो एक यूनिफॉर्म रेट रहेगा। और among these 19 German countries, among these 19 German states tariff internally पूरी तरह से अबॉलिश हो गया। यानी कि अगर यहाँ पे चार कंट्रीज हैं, कंट्री वन टू थ्री फोर, अब यहाँ का सामान अगर यहाँ जाना है तो पहले चार बार इस पे, तीन बार इस पे टैरिफ लगता है, अब टैरिफ नहीं लगेगा। अगर 19 के 19 कंट्री के बीच में इंटरनल ट्रेड हो रहा है तो टैरिफ एबॉलिश्ड, और आउटसाइड पावर से ट्रेड हो रहा है तो एक यूनिफॉर्म टैरिफ की पॉलिसी अपनाई जाती है। तो अब देखेंगे कि ये ज़ॉलवरीन की जो पॉलिसी थी यहीं से जर्मनी में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की शुरुआत मानी जाती है। अब यहाँ से इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के प्रोसेस ने जर्मनी में बहुत ज़्यादा तूल पकड़ लिया। हमने देखा था इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के चैप्टर में कि सबसे पहले उसकी शुरुआत हुई थी इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की ब्रिटेन में और उसके कारण भी जानने की कोशिश की थी। लेकिन 1834 में जब ज़ॉलवरीन बना तो जर्मनी के इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के प्रोसेस को बहुत ज़्यादा बल मिलता है और धीरे धीरे 1850s तक आते आते जर्मनी ऑस्ट्रिया के भी इंडस्ट्रियल आउटपुट को एक्सीड कर जाता है। और इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसे होता है? प्रशिया की आर्मी को। प्रशिया की आर्मी को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है। क्यों? क्योंकि कोल और आयरन का प्रोडक्शन इतना बढ़ गया कि आर्मी हेविली मॉडर्नाइज हो गई। और जो बाकी यूरोप की आर्मीज थी, जो ऑस्ट्रिया की आर्मी थी और इवन जो यूरोप का उस समय का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लैंड पावर हुआ करता था फ्रांस, उससे भी ज़्यादा स्ट्रांग आर्मी बन जाती है प्रशिया की। अब अभी आगे हम देखेंगे कि रोल ऑफ Bismarck क्या था और Bismarck ने पॉलिसी फॉलो की, उसे हम कहते हैं policy of blood and iron. लेकिन उस पॉलिसी से पहले 1834 के ज़ॉलवरीन से लेकर Bismarck के आने तक की जो पॉलिसी हुआ करती थी जर्मनी की, वो थी policy of coal and iron. Coal and iron industrial revolution ने तूल पकड़ा और policy of coal and iron की शुरुआत हुई। प्रशिया ने ऑस्ट्रिया को भी पीछे छोड़ दिया था इंडस्ट्रियल आउटपुट में और इस सब की वजह से प्रशिया की जो आर्मी थी वो काफ़ी मॉडर्नाइज हो गई थी और यूरोप के हेवी वेट से टक्कर लेने को तैयार। अब इकोनॉमिक इंटीग्रेशन से एक चीज क्या हुई कि जब इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन ने तूल पकड़ा तो जर्मन कैपिटलिस्ट क्लास उभर कर सामने आता है और ये कैपिटलिस्ट क्लास ने देखा कि भाई हम चाहे जितना भी इकोनॉमिक इंटीग्रेशन कर लें, लेकिन जब तक हम पॉलिटिकली इंटीग्रेटेड नहीं है, will not be able to compete with the big industrial states. उनसे कम्पीट करने के लिए हमें पॉलिटिकली भी एक होना पड़ेगा। तो इस इकोनॉमिक इंटीग्रेशन की भाव, इकोनॉमिक इंटीग्रेशन ने कहीं ना कहीं पॉलिटिकल इंटीग्रेशन की भावना को भी जन्म दिया था। अब नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे द रोल ऑफ Bismarck, और ये भी इकोनॉमिक पॉलिसी की तरह बहुत ही इंपॉर्टेंट है German Unification के टॉपिक में। तो देखो Bismarck साहब जो थे, ये Bismarck 1862 में इन्हें प्रशिया का प्राइम मिनिस्टर नियुक्त किया जाता है। 1862 में प्रशिया का प्राइम मिनिस्टर नियुक्त किया जाता है। और जैसा हमने जाना था कि काउंट केवूर के बारे में, ये भी बाई हार्ट बिल्कुल ही एक कंजर्वेटिव पर्सनैलिटी हुआ करते थे, लेकिन फिर काउंट केवूर की तरह इन्हें भी रियल पॉलिटिक फॉलो करना था। रियल पॉलिटिक, अब रियल पॉलिटिक क्या है इसके बारे में हमने डिटेल में चर्चा की है इटालियन Unification के चैप्टर में। यहाँ पे फिर से मैं आपको एक बार ब्रीफ रिकैप दे देता हूँ कि अगर मैं कंजर्वेटिव हूँ तो मुझे सोशलिस्ट नहीं पसंद, मुझे लिबरल नहीं पसंद, और मैं इस तरह की लिबरल, लिबरल पॉलिसी और सोशलिस्टिक पॉलिसी भी नहीं अपनाऊंगा। लेकिन यहाँ पे अंतर आ जाता है रियल पॉलिटिक फॉलो करने वाले। अब देखो ये Bismarck जो कंजर्वेटिव था बाई हार्ट, और चूंकि ये रियल पॉलिटिक फॉलो करता है तो इसे किसी भी प्रॉब्लम का समाधान ढूंढने में ये सोशलिस्टिक, लिबरल इस तरह की फिलोसफीज पे ये ध्यान नहीं देगा। इसका ध्यान है उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है, प्रैक्टिकल सॉल्यूशन उसका क्या निकलेगा। और इसके लिए अगर इसे सोशलिस्टिक पॉलिसी फॉलो करनी पड़े तो वो सोशलिस्टिक पॉलिसी फॉलो करेगा, लिबरल पॉलिसी फॉलो करनी पड़े तो लिबरल पॉलिसी फॉलो करेगा। तो यहाँ पे कोई अछूतपन नहीं होता है कि मैं कंजर्वेटिव हूँ तो मैं सोशलिस्ट को नहीं छूऊंगा, मैं कंजर्वेटिव हूँ तो मैं लिबरल्स को नहीं छूऊंगा, तो इस तरह का ख्याल नहीं आता है।
तो इसके तहत अब देखो कंजर्वेटिव होते हुए भी ये नहीं चाहता था कि उस समय की जर्मनी में जो सोशलिस्टिक पार्टीज थे उन्हें ग्राउंड सीड किया जाए, तो इसलिए इन्होंने सोशलिस्टिक पॉलिसी अपनाई। देखो एक कंजर्वेटिव बंदा जो बाई हार्ट कंजर्वेटिव है, जो मोनार्की को सपोर्ट करता है, जो एक सेंट्रलाइज स्टेट को सपोर्ट करता है, उसने क्या किया, उसने सोशलिस्टिक पॉलिसी अपनाई। अब इसके तहत इन्होंने फर्स्ट वेलफेयर स्टेट की स्थापना की थी। मॉडर्न वर्ल्ड में फर्स्ट वेलफेयर स्टेट की स्थापना की गई थी। अब इसके तहत कुछ कुछ स्टेप्स लिए थे जो सोशलिस्टिक ही थे। उस समय अभी हमने सीखा कि ज़ॉलवरिन की वजह से इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन ने तूल पकड़ा था, तो कारखाने भी खुले होंगे, कारखाने खुले होंगे तो हेवी मशीनरी आई होगी। अब हेवी मशीनरी तो उस समय के लिए जर्मनी में एक नई चीज़ हुआ करती थी। जब हेवी मशीनरी आई तो लोगों को एक्सीडेंट्स भी होने लगे, तो लोगों को इन्होंने लाइफ इंश्योरेंस देना शुरू किया, इन्होंने हेल्थ इंश्योरेंस देना शुरू किया, इन्होंने एम्प्लॉयमेंट स्कीम निकालनी शुरू की। और ये सारी की सारी क्या है, सोशलिस्टिक पॉलिसी। Bismarck की इन पॉलिसीज की वजह से जो पॉपुलेशन सोशलिस्टिक पार्टीज की तरफ झुकती जा रही थी, सोशलिस्टिक आइडियोलॉजीज की तरफ झुकती जा रही थी, वो Bismarck की तरफ झुक जाती हैं, बोलते हैं कि ठीक है ये बाई नेचर कंजर्वेटिव हो या कुछ भी हो, ये सोशलिस्टिक पॉलिसीज तो अपना रहा है, हमारे काम का बंदा है ये। तो इस तरह इन्होंने सोशलिस्ट्स को वो करने की कोशिश की। अब बारी आती है लिबरल्स की, बारी आती है लिबरल्स की। अब लिबरल्स को अपने काबू में कैसे किया जाए, तो इसके लिए इन्होंने पॉलिसी अपनाई कुल्टर काम्फ की। ये कुल्टर काम्फ क्या है, ये कल्चरल स्ट्रगल या कल्चरल वॉर। उस समय का जो जर्मनी थी वहां पे कैथोलिक चर्च का दबदबा हुआ करता था, और जो लिबरल्स थे वहां पे सिर्फ कैथोलिक नहीं रहते थे, दूसरे और जो प्रोटेस्टेंट्स है ये भी रहते थे। तो वहां पे जब कैथोलिक्स का दबदबा था तो दूसरे तबके जो थे वो थोड़ा दबाव महसूस करने लगे थे। तो इनसे छुटकारा दिलाने के लिए Bismarck ने कुल्टुरकाम्फ की पॉलिसी अपनाई। उन्होंने कैथोलिक चर्च के साथ स्ट्रगल शुरू किया और इससे कहीं ना कहीं लिबरल्स को भी अपने दबदबे में लेने की कोशिश की थी उन्होंने। अब इसके बाद हमने सीखा था कि Bismarck के आने से पहले ज़ॉलवरीन जब बना था 1834 में, तो उस समय से हमारी पॉलिसी हुआ करती थी जर्मनी की, policy of coal and iron. इससे बदल के Bismarck ने कर दिया policy of blood and iron, यानी कि अब आगे जो भी मैटर सेटल किए जाएंगे वो होगा through war and blood will be spilled. ये बात साफ साफ Bismarck ने कही थी थर्टीएथ सितंबर 1862 में एक स्पीच दिया था, उसमें इसने कहा था कि not through the speeches and majority decisions will the great questions of the day will be decided, that was the great mistake of 1848 and 1849, but by the iron and blood. अब इस आयरन एंड ब्लड को ही पॉपुलरली रिवर्स वे में हम लोग ब्लड एंड आयरन बोलते हैं। एक्चुअली में Bismarck ने आयरन एंड ब्लड बोला था, और इस ब्लड एंड आयरन की पॉलिसी का मतलब है कि जो भी आगे आने वाले दिनों में पॉलिटिकल क्वेश्चन सेटल होंगे वो क्वेश्चन सेटल होंगे through war and blood will be spilled. तो वॉर तो होना तय था। Bismarck को पता था कि ऑस्ट्रिया का दबदबा तो है जर्मनी, फिर Bismarck ने डिसाइड किया कि ऑस्ट्रिया को रखना है जर, यूनिफाइड जर्मनी में या ऑस्ट्रिया को नहीं रखना। अब ये जो नहीं रखने वाला है ये था क्लाइन डॉइचलैंड, ये था क्लाइन डॉइचलैंड, और ये ऑस्ट्रिया के साथ यूनिफाइड जर्मनी जो होगी ये थी ग्रॉस डॉइचलैंड।
तो Bismarck ने तय किया कि हम लोग क्लाइन डुशलैंड की पॉलिसी फॉलो करेंगे, यानी ऑस्ट्रिया को कोई जगह नहीं मिलने वाला यूनिफाइड Germany. लेकिन यहाँ पे एक चीज और ध्यान देने वाली आपको रखना है ध्यान में कि Bismarck जो है वो कभी भी खुद को एज एन अग्रेसर नहीं दिखाना चाह रहा था। ठीक उसी तरह जिस तरह काउंट केवोर खुद को अग्रेसर नहीं दिखाना चाह रहे थे, उसी तरह Bismarck भी खुद को अग्रेसर नहीं दिखाना चाह रहा था। तो Bismarck कभी भी दूसरी पार्टी पे डायरेक्ट अटैक करने के मूड में नहीं। इसके लिए इन्होंने तीन मुद्दे ढूंढे। देखो, अगर इन्होंने सोचा कि Germany को अगर यूनिफाई करना है तो मुझे तीन चीजों का ध्यान रखना। पहली चीज तो है कि ऑस्ट्रिया को भगाना है, क्योंकि मुझे क्लाइन ड्यूशलैंड की पॉलिसी फॉलो करनी है और यूनिफाइड Germany में मुझे ऑस्ट्रिया का इन्फ्लुएंस बिल्कुल भी नहीं चाहिए। दूसरा मुद्दा था फ्रेंच क्वेश्चन, और इन दोनों को पूरा करने के लिए और ये ब्लड एंड आयरन की पॉलिसी फॉलो करने के लिए, लड़ाई स्टार्ट करने के लिए इन्होंने एक डैनिश क्वेश्चन उठाया जिसका German Unification से कोई लेना देना नहीं था, पर इस डैनिश क्वेश्चन को एज अ पॉन की तरह इस्तेमाल करते हैं Bismarck. अब देखेंगे हम लोग आगे चल के कि कैसे ये पॉन की तरह इस्तेमाल होता है। देखो, अब Bismarck के दिमाग में एकदम क्लैरिटी ऑफ थॉट आ गया था कि मेरे को करना है क्या, मेरे को करना है क्लाइन ड्यूशलैंड की पॉलिसी फॉलो करनी है, Germany ऑस्ट्रिया को भगाना है और ऑस्ट्रिया के बिना Germany को यूनिफाई करना है, मुझे खुद को एग्रेसर नहीं दिखाना। अब ये बैठे रहते हैं घात लगा के और इन्हें अल्टीमेटली मौका मिलता है 1864 में। 1864 में स्लाइशविग और हॉलस्टीन नाम का, स्लाइशविग और ये हॉलस्टीन नाम की जगह हुआ करती थी डेनमार्क में। इन दोनों जगहों पे डेनमार्क का एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल हुआ करता था। डेनमार्क का यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल हुआ करता था, पर इन दोनों में काफी ज्यादा जर्मन पॉपुलेशन भी थी, जर्मन पॉपुलेशन भी हुआ करती थी इन दोनों में। सारी चीजें ठीक चल रही थी धीरे धीरे, लेकिन अल्टीमेटली होता क्या है कि 1863 में डेनमार्क इन्हें एनेक्स करने की कोशिश करता है। ये एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में तो थे, लेकिन डेनमार्क इन्हें इस समय 1863 में एनेक्स करने की कोशिश करता है। अब Bismarck की अब चालाकी देखिए, ऑस्ट्रिया का उस समय जर्मन जर्मन कॉन्फेडरेशन पे दबदबा तो था, ये बात तो तय थी। तो Bismarck उस ईगो को और फुलाता है बैलून की तरह और बोलता है कि ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया वाले भैया ये देखो ये हो क्या रहा है यहाँ पे, स्लाइसविग और होल्स्टीन में जर्मन लोग हैं और इन्हें दौड़ा दौड़ा के वो मार रहा है और एनेक्स करने की बात कर रहा है, हमारे लोगों को अपने देश में एनेक्स कर लेगा, ऐसा कैसे होगा, हम लोग ऐसा होने नहीं दे सकते। तो इससे ऑस्ट्रिया भी और पंपअप हो जाता है और भड़क जाता है। वो बड़े भाई की भूमिका अदा करने पहुंचता है और दोनों मिलके अटैक कर देते हैं स्लैशविग और हॉलस्टीन पे, और अल्टीमेटली इनकी हार होती है। और स्लैशविग का जो पोर्शन है, ये स्लैशविग का पोर्शन ये चला जाता है प्रशिया को, और हॉलस्टीन का पोर्शन ये चला जाता है ऑस्ट्रिया को। अब यहाँ पे अब Bismarck की चालाकी देखिए कि ये जो ऑस्ट्रिया को होल्स्टीन वाला पोर्शन दिया, इस ये क्या घिरा कैसे है, नीचे प्रशिया है और ऊपर प्रशिया की टेरिटरी स्लैशविग है, और ये होल्स्टीन ऑस्ट्रिया से काफ़ी डिस्टेंस पर है, तो ऑस्ट्रिया के रिसोर्सेज को भी इन्होंने काफ़ी थिनली स्प्रेड करने की कोशिश की थी।
और अल्टीमेटली ये होल्स्टीन भी इन्हें ऑस्ट्रिया को नहीं देना था, ये होल्स्टीन भी इन्हें ऑस्ट्रिया से छीनना था। खैर for the time being Schleswig को एज अ पॉन इस्तेमाल करके उन्होंने ऑस्ट्रिया को स्लेस्विग होल्स्टीन वॉर में इन्वॉल्व तो करा दिया था। स्लेस्विग होल्स्टीन वॉर में ऑस्ट्रिया का इन्वॉल्वमेंट तो एज अ पॉन यूज करके करवा दिया। अब जब होल्स्टीन इस वॉर के बाद ऑस्ट्रिया को मिला और ये भी इन्हें छीनना था ऑस्ट्रिया से, तो इसके लिए अब ऑस्ट्रिया से वॉर करना तो तय था। क्यों? क्योंकि Bismarck की पॉलिसी क्या हुआ करती थी? Policy of blood and iron, policy of blood and iron. अब वॉर करने से पहले Bismarck ने सोचा है कि मैं दो तीन कंट्री से एक साथ वॉर करने के लिए भी प्रशिया तो भाई तैयार नहीं है, प्रशिया तैयार नहीं है और प्रशिया ही है जिसके लीडरशिप में जर्मनी का Unification हो रहा था। तो जब प्रशिया एक साथ दो तीन कंट्री से तैयार नहीं है लड़ने के लिए, तो सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है कि ऑस्ट्रिया के एलाइज काटे जाएं एक एक करके। अब ऑस्ट्रिया के एलाइज काटने के लिए ये एक एक करके एलाइज काटना शुरू करता है। और शुरुआत करता है 1863 से। देखिए पोलैंड में उस समय रिवॉल्यूशन हुआ था और पोलैंड था ऑस्ट्रिया सॉरी रशिया के पास, तो रशिया उसे सप्रेस कर रहा होता है। अब इस समय आप चला कि देखो Bismarck की कि प्रशिया कुछ करता नहीं है। प्रशिया में बैठे बैठे ही Bismarck जोर जोर का हल्ला मचाता है चिट्ठी लिख के कि ये पोलिश रिवॉल्यूशनरी जो है बहुत बदमाश, इन्हें दौड़ा दौड़ा के पीटो, बहुत अच्छे सर, इन्हें लाठी में तेल लगा लगा के मार पड़नी चाहिए इन्हें। तो इससे कहीं ना कहीं वो रशिया को जीतने की कोशिश करता है। उसके बाद ये कोशिश करता है कि ये जो फ्रांस है, फ्रांस को किस तरह से अलग किया जाए। अगर आपको ध्यान होगा कि कांग्रेस ऑफ वियना में हमने बात की थी क्वाड्रपल अलायंस की, क्वाड्रपल अलायंस की बात की थी, जिसमें कौन कौन थे? ब्रिटेन, ऑस्ट्रिया, प्रशिया और रशिया, चार कंट्री हुआ करते थे उसमें, ब्रिटेन, ऑस्ट्रिया, प्रशिया और रशिया। अब देखो ये सब आपस में ही लड़ रहे हैं, तो क्वाड्रपल अलायंस तो पूरी तरह से चकनाचूर हो गया था। इसके बारे में हमने जानकारी ली थी यूनिफिकेशन ऑफ इटली में भी। पर यहाँ पे आप देखिए कि ये फ्रांस को काटने की कोशिश करता है, इस क्वाड्रपल अलायंस से फ्रांस को अलग करने की कोशिश करता है। रशिया को तो ऑलरेडी यहाँ पे वो वो करने की कोशिश कर चुका है, फ्रांस को अलग करने की कोशिश करता है। अब फ्रांस का राजा उस समय कौन था? नेपोलियन द थर्ड। अगर आपको इटालियन यूनिफिकेशन का चैप्टर याद होगा तो फ्रांस को किस तरह प्लॉम्बियर्स एग्रीमेंट से जीतने की कोशिश की थी, प्लॉम्बियर्स पैक्ट अगर आपको याद होगा तो एक प्लॉम्बियर्स पैक्ट हुआ था जिसके तहत फ्रांस को अपनी तरफ करने की कोशिश करता है पीडमोंट सार्डिनिया। पीडमोंट सार्डिनिया अपनी तरफ करने की कोशिश करता है और कैसे करता है? एक मैट्रिमोनियल अलायंस करता है और उसके साथ नाइस और सेवोय नाम की दो टेरिटरी, नाइस और सेवोय नाम की दो टेरिटरी दे देता है नेपोलियन द थर्ड को। और उसके बाद इसके बदले में यह मांगता है कि जब भी ऑस्ट्रिया हम पे अटैक करे तो आपको हमारी मदद के लिए आना होगा। तो ये प्लॉम्बियर्स पैक्ट करता है फ्रांस के साथ पीडमोंट सार्डिनिया, जो इटालियन यूनिफिकेशन का प्रोसेस चल रहा होता है उसके तहत।
तो अब यहाँ पे आप ध्यान देने वाली चीज़ है कि Bismarck को भी ये सारी बातें पता थी। Bismarck भी क्या करता है, उसे दिमाग में उसकी बत्ती जलती है कि नेपोलियन द थर्ड को थोड़ी बहुत ज़मीन दे दी जाए, ज़मीन देने से ये खुश हो जाएगा। तो फिर नेपोलियन द थर्ड यानी फ्रांस को वो बोलता है कि मैं आपको थोड़ी बहुत ज़मीन दे दूंगा और आप जब ऑस्ट्रिया और प्रशिया की लड़ाई हो तो आप न्यूट्रल रहना, आपको कुछ नहीं करना। जब ऑस्ट्रिया और प्रशिया की लड़ाई हो तो आपको सिर्फ न्यूट्रल रहना है। तो अब फ्रांस और रशिया इसके साइड में हो चुके हैं। देखो ऑस्ट्रिया के अलाइज एक एक करके प्रशिया ने काटा और फ्रांस और रशिया अब प्रशिया के साथ हैं। तो अब ऑस्ट्रिया के साथ लड़ाई करने के लिए इनके पास सारे मोटिव्स आ चुके हैं और मोटिवेशन भी है कि अब कोई तो आने वाला है नहीं ऑस्ट्रिया की मदद करने, तो अब हम इसके साथ लड़ने के लिए तैयार हैं। और इसके साथ साथ अगर आपने फिर यहाँ मैं इटालियन Unification को रेफर करूंगा, इटालियन Unification में जो करार होता है ऑस्ट्रिया प्रशिया और पीडमोंट के बीच, उनके बीच भी एक सीक्रेट ट्रीटी होती है। प्रशिया और पीडमोंट सार्डिनिया के बीच एक ट्रीटी होती है। इस सीक्रेट ट्रीटी के तहत यह कहा जाता है कि अगर ऑस्ट्रिया अगर ऑस्ट्रिया प्रशिया पे अटैक करता है तो पीडमोंट प्रशिया की मदद के लिए आएगा। तो जब इस ट्रीटी के बारे में भी हमने इटालियन Unification में डिस्कस कर लिया है और उसका एक रिवीजन स्लाइड ये वाला मैंने यहाँ आपके लिए डाल दिया है। तो अगर आप भूल चुके हो, थोड़ा बहुत दिमाग से निकल गया है, तो पॉज करके इसे आप एक बार पढ़ लो, आपको याद आ जाएगा। अभी इसके बाद Bismarck के लिए सारा मामला सेट था। ऑस्ट्रिया के एलाइज एक एक करके वो काट चुका था, रशिया और फ्रांस को अपनी तरफ कर चुका था और पीडमोंट सार्डिनिया के साथ भी सीक्रेट ट्रीटी कर चुका था। इसके बाद अब वो क्या करता है Bismarck, वो हॉलस्टीन में जर्मन, जहाँ की मेजोरिटी जर्मन पॉपुलेशन थी, वहाँ पे एक रिवोल्ट उकसाने की कोशिश करता है। वहाँ पे वो उन्हें चिल्ला चिल्ला के बताता है कि तुम लोग कैसे बेशरम हो, तुम लोग उधर बैठे हुए हो, तुम्हारे अंदर देशभक्ति की भावना बिल्कुल भी नहीं है। ये एक फॉरेन पावर है ऑस्ट्रिया, वो तुम पे रूल कर रहा है और उसके रूल के अंदर तुम रह रहे हो, रिवोल्ट करो, इसे भगाओ यहाँ से। ये सब देखते हुए ऑस्ट्रिया अल्टीमेटली ऑस्ट्रियन ट्रूप जो है वो 1866 में होल्स्टीन को ऑक्यूपाई कर लेती है। और इस मुद्दे पर बाद में ऑस्ट्रिया और प्रशिया के बीच लड़ाई होता है और ये बैटल होता है बैटल ऑफ सडोवा में, जहाँ पे ऑस्ट्रिया की अल्टीमेटली हार होती है। और उसके बाद फिर ट्रीटी ऑफ प्राग साइन होता है 1866 में और इस ट्रीटी में ऑस्ट्रिया को परमानेंटली एक्सक्लूड कर दिया जाता है जर्मन अफेयर से। ट्रीटी के टर्म्स क्या थे? The German Confederation was dissolved and the North German Confederation was formed under Prussian leadership. तो अब यहाँ पे ये साफ साफ लीगलाइज कर दिया गया कि प्रशिया की लीडरशिप में जर्मनी का Unification होगा और जर्मन कॉन्फेडरेशन को डिसॉल्व करके एक नॉर्थ जर्मन कॉन्फेडरेशन बना दिया जाता है। होल्स्टीन जो लड़ाई, जो मुद्दा था इस वक्त, एक्चुअली ये अपने में कोई मुद्दा नहीं था। मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि श्लेस्विग होल्स्टीन का जर्मनी की Unification से कोई डायरेक्ट लेना देना नहीं था। इसे एज अ पॉन यूज किया गया एक कॉन्फ्लिक्ट की शुरुआत करवाने के लिए। तो Holstein was ceded to Prussia, Holstein दे दिया जाता है प्रशिया से और Austria was excluded from German affairs. Permanently Austria को जर्मन अफेयर से एक्सक्लूड कर दिया जाता है। तो अब इस दौर के खत्म होने के बाद श्लेस्विग होल्स्टीन यानी कि डैनिश क्वेश्चन के खत्म होने के बाद एक चीज साफ साफ उभर के सामने आती है कि प्रशिया जो है अब वो जर्मनी में एक डोमिनेंट फोर्स है और ऑस्ट्रिया का इंपॉर्टेंस पूरी तरह से प्रशिया ने जर्मन अफेयर्स में खत्म कर दिया था बैटल ऑफ सडोवा और उसके बाद जो ट्रीटी ऑफ प्राग हुआ उसके तहत। देखिए, अब जब स्लाइसविग हॉल्स्टन जो एक पॉन की तरह यूज किया गया था वो मुद्दा खत्म हो गया, ऑस्ट्रिया का मुद्दा खत्म हो गया, तो हमने तीसरा मुद्दा देखा था द फ्रेंच क्वेश्चन. अब Bismarck के सामने सिर्फ एक मुद्दा था, वो था द फ्रेंच क्वेश्चन. और फ्रेंच क्वेश्चन में भी क्या करना था इसे, ये जो एल्सास लॉरेन नाम की टेरिटरी है जो रेड से यहाँ पे मार्क्ड है, इस टेरिटरी पे इसकी नज़र थी, इसे एनेक्स करना था। अब फ्रांस बोलता था यहाँ पे फ्रेंच मेजोरिटी टेरिटरी है, फ्रेंच टेरिटरी है, जर्मनी जर्मनी बोलता था कि ये हमारी टेरिटरी है क्योंकि ये जर्मन जर्मन रहते हैं यहाँ पे। तो इस मुद्दे पे दोनों का विवाद छिड़ा हुआ था। लेकिन फिर यहाँ पे Bismarck बहुत खूबसूरती के साथ कोशिश करता है कि वो खुद को एग्रेसर ना दिखाए और फ्रांस को डायरेक्टली अटैक नहीं करता। और इससे पहले ऑस्ट्रिया को अलग थलग करने के लिए फ्रांस के साथ उसका ऑलरेडी एक सीक्रेट न्यूट्रलिटी पैक्ट था जो अभी अभी हमने देखा था। अब बैकग्राउंड में फ्रांस में क्या चल रहा होता है, फ्रेंच लोग फ्रेंच देख रहे होते हैं कि प्रशिया के लीडरशिप में धीरे धीरे जर्मनी यूनिफाई हो रहा है और ऑलरेडी नॉर्थ जर्मन कॉन्फेडरेशन की स्थापना हो चुकी है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ये नॉर्थ जर्मन कॉन्फेडरेशन की स्थापना ऑलरेडी हो चुकी है। इनसे कहीं ना कहीं फ्रेंच को खतरा महसूस होता है कि एक यूनिफाइड जर्मनी हमारा नेबर रहेगा, तो इस यूनिफाइड नेबर से कहीं ना कहीं फ्रेंच को खतरा महसूस होता है और फ्रांस वाले अपने राजा पे नेपोलियन थर्ड पे भी प्रेशर डालते हैं कि कुछ करो तुम। इस पब्लिक प्रेशर के अंदर आके नेपोलियन द थर्ड प्रशिया को एक लेटर लिख के बोलता है कि राइनलैंड जो है, राइनलैंड को न्यूट्रल रखना है। पर Bismarck धीरे धीरे अपने मौके का इंतजार करता है और वो मौका उसे मिलता है जब स्पेन में एक सत्ता पलट होता है, वहां पे एक कूप होता है और वहां पे आपको याद होगा मैंने बात की थी कि स्पेन में भी बर्बन डायनेस्टी का रूल हुआ करता था और वहां पे क्वीन इजाबेला हुआ करती थी, लेकिन कूप के बाद इन्हें सत्ता छोड़नी पड़ती है और अल्टीमेटली जो थ्रोन है वो लियोपोल्ड को ऑफर की जाती है। अब ये लियोपोल्ड कौन है? ये प्रशियन रॉयल फैमिली का मेंबर है। अब देखो स्पेन में जहां बर्बन डायनेस्टी हुआ करती थी, उस बर्बन डायनेस्टी में सत्ता पलट हो जाता है और जो वहाँ का जो थ्रोन है स्पेन का वो आप देने देने की कोशिश करते हो लियोपोल्ड को, जो कि मेंबर है प्रशियन रॉयल फैमिली का। तो एक तरफ जहां फ्रेंच लोग प्रशिया के लीडरशिप में जर्मनी की Unification से परेशान हो रहे हैं, उससे खतरा महसूस कर रहे हैं, और दूसरी तरफ स्पेन जहां बर्बन डायनेस्टी का ट्रेडिशनल रूल हुआ करता था उसकी सत्ता दी जा रही है प्रशिया के रॉयल फैमिली के एक मेंबर लियोपोल्ड को। तो अब फ्रांस के लोग इससे बहुत चौक चौकन्ने हो जाते हैं कि ये कोई छोटी मोटी मामूली बात नहीं है और अल्टीमेटली बहुत प्रेशर बनाते हैं लियोपोल्ड पर कि आप ये थ्रोन का ऑफर डिक्लाइन कर दो, और इस प्रेशर में आके किंग लियोपोल्ड जो है थ्रोन का ऑफर डिक्लाइन कर भी देते हैं। लेकिन फ्रेंच के मन में ये शक इतना गहरा घर कर गया था कि सिर्फ सत्ता छोड़ दे से उनका मन नहीं भरा। वो बोलते हैं कि लिख के दो।
लिख के दो कि अब मुझे कभी स्पेन की, स्पेन का थ्रोन ऑफर किया जाएगा तो मैं स्पेन का थ्रोन नहीं दूंगा, लूंगा। लिख के देने वाली बात जहां आई तो प्रशिया के लोग सोच रहे हैं कि मैं लिख के क्यों दूं कि मैं स्पेन का थ्रोन जब भी आएगा मैं नहीं लूंगा, मैंने बोल दिया तो मैं नहीं लूंगा। लेकिन ये अड़ जाते हैं। आप फ्रेंच में उसके बाद क्या होता है कि जहां भी कोई प्रशियन मिलता है फ्रेंच पकड़ के बोलता है कि लिख के दो, लिख के दो कि मैं स्पेन का थ्रोन नहीं लूंगा। इसी तरह king William one of Prussia, जो विलियम वन थे, विलियम द फर्स्ट प्रशिया के किंग थे, वो एक दिन मॉर्निंग वॉक करते रहे रहते हैं पार्क में, और पार्क में उसकी मुलाकात हो जाती है, गलती से वो टकरा जाते हैं फ्रांस के एम्बेसडर से। अब पार्क में सुबह सुबह वहां का राजा घूम रहा है और उसे मिलता है फ्रेंच एम्बेसडर। अब वहां पार्क में भी इन्होंने पकड़ लिया वहां के राजा को और बोलते हैं कि लिख के दो। अब ये प्रशिया के लोग परेशान हैं कि क्या बात है भाई, हर बात पे लिख के दो, लिख के दो, हल्ला मचा रखा है। इस समय जो किंग के सेक्रेटरी थे उन्होंने ऑटो वॉन Bismarck को एम्स नाम की जगह से एक डिस्पैच लिखा, एक खत लिखा है जिसे हम एम्स डिस्पैच या एम्स टेलीग्राम भी कहते हैं। और खत लिख के बताया कि फ्रांस का जो एम्बेसडर था वो बहुत एनोइंग है और बहुत परसिस्टेंट है एक रिटर्न गारंटी मांगने पर। देखो अब यहाँ पिक्चर में मैंने आपको बता, बताया कि ये फ्रेंच एम्बेसडर जो है ये give me a written guarantee, Prussian king बोलते हैं नॉट गोना हैपन ड्यूड। तो लिख के देने वाली बात पे एक विवाद छिड़ जाता है। और ये बात अल्टीमेटली जो किंग के सेक्रेटरी हैं, किंग बोलते हैं कि एक खत लिखो और Bismarck को ये सारी घटना की सूचना दो। और एम्स डिस्पैच या एम्स टेलीग्राम के फॉर्म में Bismarck को ये बताया जाता है और Bismarck को मौका मिल गया। अब देखो, अब Bismarck क्या करेगा, Bismarck इस एम्स टेलीग्राम को सेलेक्टिवली कोट करता है न्यूज़पेपर में और कुछ ऐसा दिखाने की कोशिश करता है कि प्रशिया के हाथों फ्रेंच एम्बेसडर की बुरी तरह से आलोचना की गई है और उसका अपमान किया गया है, उसका इंसल्ट किया गया है। और ये जब अगले दिन न्यूज़पेपर में पब्लिश होता है तो फ्रांस की जनता में आक्रोश फैल जाता है कि किस तरह प्रशिया के राजा ने हमारे एम्बेसडर का अपमान किया है। फ्रा-, फ्रांस के लोगों का खून खौल जाता है ये बात देखकर। और अभी थोड़ी देर पहले जस्ट मैंने जो आपको बताया कि फ्रांस पे जब प्रेशर बढ़ रहा था, प्रशियन लीडरशिप में जब जर्मनी का Unification हो रहा था, इस Unification को देखते हुए जो वो खतरा महसूस कर रहे थे और प्रेशर बढ़ रहा था, इस प्रेशर को डाइवर्ट करने के लिए कहीं ना कहीं नेपोलियन द थर्ड ने एक लेटर लिखा था और जिसमें कहा था कि राइनलैंड को न्यूट्रल रखना है। अब ये लेटर को भी Bismarck पब्लिक कर देता है। एक तो उसने तोड़ मरोड़ के एम्स डिस्पैच के फैक्ट को प-, पेश किया था जनता के सामने, जिससे फ्रेंच का खून खौल गया और वो प्रशियंस को मरने मारने पे उतारू आ हो गए। और उसके बाद ultimately final nail in the coffin था नेपोलियन द थर्ड का ये लेटर पब्लिक कर देना, जिसमें उन्होंने राइनलैंड न्यूट्रल रखने की बात की थी। अब राइनलैंड न्यूट्रल रखने की बात सुन के जर्मनी के लोगों का खून खौल जाता है। तो एक तरफ देखो कि एम्स टेलीग्राम को तोड़ मरोड़ के पेश करके उसने फ्रेंच के लोगों को उकसाया, फ्रांस के लोगों को उकसाया और नेपोलियन द थर्ड का राइनलैंड न्यूट्रल रखने वाला लेटर को पब्लिक करके उसने जर्मन, जर्मन्स को उकसाने की कोशिश की। अब जर्मनी और फ्रांस दोनों तरफ के लोग एक दूसरे को मरने मारने पे उतारू थे और बैकग्राउंड बिल्कुल तैयार हो चुका था एक लड़ाई के लिए। और अल्टीमेटली इसके बाद फ्रांस को पब्लिक प्रे-, प्रेशर में लड़ाई शुरू करनी पड़ी। France mobilise troops and declared war on Prussia.
अब यहाँ पे Bismarck का मोटिव भी कंप्लीट हो गया। देखो, उसका मोटिव था मुझे एग्रेसर नहीं बनना, मुझे हमला नहीं करना है, लेकिन यहाँ जब फ्रांस ने हमला कर दिया तो उसे डिफेंड करने के लिए तो लड़ाई करनी होगी। तो अल्टीमेटली Bismarck इसके लिए पूरी तरह से तैयार था और लड़ाई होती है और फाइनली 1870 में बैटल ऑफ सेडान में फ्रांस की हार होती है। जब फ्रांस की हार होती है तो उसके बाद ट्रीटी ऑफ फ्रैंकफर्ट साइन होता है, जिसके तहत फ्रेंच प्रोविंस जो एल्सस लोरेन जो थे, इस एल्सस लोरेन को एनेक्स कर दिया जाता है और ये आ जाता है प्रशिया के अंदर और नॉर्थ जर्मन कॉन्फेडरेशन के अंदर। उसके बाद फ्रांस पे वॉर इंडेमनिटी भी लगाई जाती है फाइव बिलियन मार्क्स की, और सेकेंड राइच या सेकेंड एम्पायर भी प्रोक्लेम किया जाता है। फर्स्ट एम्पायर जो था वो होली रोमन एम्पायर था, सेकेंड एम्पायर प्रशिया के लीडरशिप में जो जर्मन एम्पायर बना था, जो नॉर्थ जर्मन कॉन्फेडरेशन बना था, उसे सेकेंड राइच घोषित किया जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण घटना यहाँ जो हुई, hall of mirrors, hall of mirrors जो कि पैलेस ऑफ वर्साय में है, जो कि फ्रांस के एम्पायर का सीट हुआ करता था, वहां जाके प्रशिया के लोगों ने जर्मन एम्पायर की घोषणा की। वहां जाके ये जर्मन एम्पायर की घोषणा करते हैं। अब ये कितना बड़ा ह्यूमिलिएटिंग एक्ट रहा होगा फ्रांस के लिए, आप सोचो, आपके घर में आकर कोई दूसरे जगह वाले लोग अपने एम्पायर की घोषणा करते हैं, वहां पे अपने किंग का कोरोनेशन करते हैं, तो इससे ज्यादा अपमान की बात और क्या होगी। और ये जो आग लगी थी फ्रांस के मन में, इस आग का जहर कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि 1914 में जो वर्ल्ड वॉर वन हुआ और वो 1919 में खत्म हुआ, उस समय जो ट्रीटी ऑफ वर्साइल होती है उसमें जाके फूटता है। सारे पावर्स मान सोच रहे होंगे कि जर्मनी को पूरी तरह हमें बर्बाद नहीं करना, सिर्फ फ्रांस ऐसा पावर होगा जो ये कह रहा है कि जर्मनी को हमें बुरी तरह से बर्बाद करना है, इसे इस हालत का नहीं छोड़ना कि ये दोबारा उठ खड़ा हो। तो कहीं ना कहीं वर्ल्ड वॉर वन के बीज यहीं पे बो दिए गए थे। अब इसके बाद हमने देखा था कि नॉर्थ जर्मन कॉन्फेडरेशन तो बन गया था, लेकिन सदर्न जर्मन स्टेट्स जो थे ट्रेडिशनली ये कैथोलिक स्टेट्स हुआ करते थे और ये मोर क्लोज थे ऑस्ट्रिया की, इसलिए इन्होंने वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनाई। लेकिन जब इन्होंने देखा कि प्रशिया के लीडरशिप में north German confederation already unite हो गया है और वो इकोनॉमिकली आगे बढ़ रहे हैं और फाइनली फ्रांस को भी हरा दिया गया है, तो अल्टीमेटली एक एक करके north German sorry south German states ने भी ट्रीटी की और अल्टीमेटली नॉर्थ जर्मन कॉन्फेडरेशन का हिस्सा बनते गए और फाइनली एक पूरी तरह से एक जर्मन स्टेट उभर कर सामने आता है इसके बाद। तो ये थी जर्मनी की Unification की कहानी। अब थोड़ा बहुत ये जान लेते हैं कि reasons for defeat defeat of France क्या था, फ्रांस क्यों हारा। फ्रांस जो उस समय हमने बात की थी फ्रेंच रिवॉल्यूशन के समय 1789 1800 की बात है, ज्यादा पहले की बात नहीं, 60-70 साल पहले की बात है, जब फ्रांस लैंड का सबसे ताकतवर पावर हुआ करता था, वो प्रशिया से हार कैसे गया। तो इसके कारण ब्रीफ में जानने की कोशिश करते हैं, बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे इसके बारे में और बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पर यह है कि फ्रांस जो 1815 में जब तक नेपोलियन था सबसे ताकतवर पावर हुआ करता था लैंड पर, अकेले एक नेपोलियन ने पूरे यूरोप में सभी राजाओं को नाको चने चबवाए थे, वो प्रशिया से हार गया। तो ये बात थोड़ी हजम नहीं होती है, तो इसके कारण थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं। देखो यहाँ पे तीन कारण उभर कर सामने आए थे। एक तो था कि फ्रांस की जो कॉम्प्लेसेंसी थी ना, घमंड कि हम सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे ताकतवर पावर है लैंड पर पूरे यूरोप में, हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो इसके तहत ये कहीं ना कहीं उनके बैक ऑफ the mind में थी और इसके कारण उन्होंने ढंग से तैयारी नहीं की थी। दूसरा कारण ये था कि ज़ॉलवरिन के बाद जो जर्मनी में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का दौर चला था वो इतना तेज चला था कि धीरे धीरे वर्ल्ड वॉर वन के आसपास जाके आप देखेंगे कि ब्रिटेन में जहां सबसे पहले शुरुआत हुई थी तकरीबन 1750-1760 में, उस ब्रिटेन को भी जर्मनी कई पॉइंट्स पे पीछे छोड़ देता है। तो ये जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का प्रोसेस जर्मनी में चालू हुआ था ये बहुत ही फास्ट और बहुत ही इफेक्टिव था। जो policy of coal and iron है उसने प्रशियन मिलिट्री को कहीं ना कहीं धीरे धीरे एक एज देना शुरू कर दिया था। तो इसका भी फायदा मिला प्रशिया को फ्रांस के मिलिट्री के ऊपर। अब तीसरा मुद्दा यह आया कि Bismarck ने बहुत चालाकी से ये कोशिश की थी कि मुझे हमला नहीं करना फ्रांस पे, मुझे फ्रांस पर बिल्कुल भी हमला नहीं करना और फ्रांस को हमला करने देना है। जब फ्रांस को एज एन एग्रेसर दिखाया गया, जब फ्रांस को एक एग्रेसिव स्टेट दिखाया गया और फ्रांस ने वॉर डिक्लेयर किया प्रशिया पे, तो उसके एलाइज भी कट ऑफ हो गए। तो ये तीन मुख्य कारण थे फ्रांस की हार के। अब इसके रिजल्ट क्या हुए? Result of battle of Sedan या result of defeat of France. इसके रिजल्ट ये हुए कि देखो ये सब हम लोग ऑलरेडी जान रहे हैं, बस मैं आपके लिए एक समरी दे दे रहा हूँ। फ्रांस के बारे में हमने बात की थी कि लैंड का सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पावरफुल पावर हुआ करता था, लेकिन ये फ्रांस का जो लैंड पे मिलिट्री डोमिनेशन है ये खत्म हो गया। अब जर्मनी प्रशियन लीडरशिप में यूरोप का सबसे बड़ा लैंड पावर के रूप में उभर कर सामने आता है। और इसके बाद साथ साथ ये एल्सास लोरेन जो एनेक्स किया गया, इसके लिए फ्रांस के मन में काफ़ी ज़्यादा रिसेंटमेंट था। और साथ ही साथ जो जर्मन एम्पायर की घोषणा hall of mirrors palace of Versailles में की गई, इसके लिए वो काफ़ी अपमानित फील करते हैं। और इसका जो फॉल आउट है वो हम लोग देखेंगे कि वर्ल्ड वॉर वन में क्या होता है। तो कहीं ना कहीं वर्ल्ड वॉर वन में वर्ल्ड वॉर वन के बीज यहीं पे बो दिए गए थे। और तीसरा जो रिजल्ट था, ये रिजल्ट भी हमने पहले ही देख लिया है कि फ्रेंच फ्रेंच और रशिया के बीच जो लड़ाई हुई, उस लड़ाई की वजह से रोम में जो फ्रांस के ट्रूप थे उन्हें वापस बुला लिया जाता है और इसका फायदा उठा के जो पीडमोंट के ट्रूप्स हैं वो पूरा इटालियन इटालियन Unification का प्रोसेस को कंप्लीट कर देते हैं। तो देखो ये यूनिफिकेशन ऑफ इटली और Unification of Germany दोनों हमने देख लिया। अब इन दोनों चैप्टर्स को आप रिवाइज करो और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग वर्ल्ड वॉर वन की शुरुआत करेंगे। अब अगर ये लेक्चर सीरीज आपके प्रिपरेशन में आपकी हेल्प कर रहा है, आपकी मदद कर रहा है, आपको लग रहा है कि आपका नॉलेज बेस इसकी वजह से बढ़ रहा, तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ये वीडियो लाइक कीजिए और फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you.